महापुरुषों प्यार से कहिए, धन निरंकार जी। सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। महापुरुषों, सतगुरु की कृपा और आप सभी संत महापुरुषों के आशीर्वाद से दास एक बार पुनः NIRANKARI BOOK SUMMARY channel के माध्यम से आप सभी के चरणों में समर्पित है। दास ने अगले वीडियो में संत निरंकारी मिशन प्रचार एवं प्रबंध व्यवस्था 2002 नामक पुस्तक, जिसे आम भाषा में नीली पुस्तक भी कहा जाता है, को लेकर के जो उसमें लिखे थे लेख है उसे बताने का प्रयास किया था। उसमें जो बाकी रह गए हैं लेख, उसी को लेकर के आपके श्री चरणों में समर्पित है। इसी याचना कामना प्रार्थना के साथ कि आप सभी संत माई बाप हो, आप सभी संत कृपा निधान हो और संसार की किसी भी वस्तुओं की पूर्ति आप सभी संत महापुरुषों के आशीर्वाद से ही संभव है। तो अपनी कृपा दृष्टि, दया दृष्टि दास और दास के परिवार के ऊपर सदा सर्वदा बनाए रखिए और इस चैनल को भी आप ही अपना आशीर्वाद दीजिए कि इस चैनल को बनाने का उद्देश्य ही यही कि सतगुरु माता जी के वो आदेश कि निरंकारी साहित्य ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा, जैसा कि हमने इस पुस्तक में भी देखा इसमें लिखा है कि जब हमारे घर में कभी शादी हो और भी कोई फंक्शन हो, ऐसा कोई प्रोग्राम हो, तो हम इसे गिफ्ट रूप में भी आम जनमानस को दे सकते हैं। तो दास का ध्यान यही बना कि आज के ज़माने में जब लोग एक तरह से इतने व्यस्त हो गए हैं, थोड़ा बहुत समय बचता है तो वो मोबाइल में चला जाता है। तो दास ने सोचा कि ये मिशन के जितने भी पुरातन पुस्तक हैं, नई पुस्तकें हैं, जो भी पुस्तकें हैं, उसे ज्यों का त्यों इस चैनल के माध्यम से आपके श्री चरणों में रखा जाए, जिससे जब भी पाँच मिनट, दस मिनट, बीस मिनट, एक घंटा, दो घंटा समय हो तो ध्यान सतगुरु के चरणों में लगे और उनके आदेशों और उपदेशों पर चलता हुआ हम सभी उस समय का सदुपयोग करें, अपने मिशन के साहित्य को पढ़ें, जहां उससे हमारा ज्ञान बढ़ेगा, हमारा अकीदा और ईमान भी बढ़ेगा सतगुरु के चरणों में, निरंकार के चरणों में। तो इसी याचना कामना प्रार्थना के साथ कि हे दीनदयाल सच्चे पातशाह सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज, दया करो, कृपा करो कि आपको उस रूप में जान पाएं जिस रूप में जानने से मेरा कल्याण होगा। आपको सतगुरु सिर्फ कहें नहीं, माने भी, और जब आपको सतगुरु मानेंगे तो आपके वचनों को अपने जीवन में ढालेंगे। आपके बताए हुए आदेशों और उपदेशों पर हम सभी संत, हम सभी महात्मा, हम सभी गुरसिख सतवचन कह करके मन कर्म वचन से चल पाएँ, इसी याचना के साथ इस प्रचार एवं प्रबंध व्यवस्था में अगला जो लेख है वो है भवन निर्माण प्रबंध एवं देखभाल। नंबर एक, भूमि की खरीद में एक से अधिक महात्माओं की ज़िम्मेदारी लगाई जानी चाहिए। जोनल व स्थानीय स्तर पर कमेटी बनाई जाए जो भूमि खरीद के लिए अधिकृत हो। भूमि खरीदने के लिए इस कार्य के अनुभवी महात्माओं की सेवाएँ ली जाएँ। आपसी सलाह मशवरे से कार्य होगा तो किसी को कुछ कहने का मौका भी नहीं मिलेगा। नंबर दो, भूमि खरीदने के लिए यदि टीम होगी तो अच्छी तरह जाँच पड़ताल हो सकेगी। जैसे आसपास का इलाका कैसा है, आबादी कैसी है, लोगों की विचारधारा कैसी है, सत्संग सुविधाजनक ढंग से हो सकेगा या नहीं, किसी प्रकार का कोई मुकदमा आज तो नहीं चल रहा है। नंबर तीन, भूमि खरीदने में इसलिए भी देरी हो जाती है कि स्थानीय प्रमुख व मुखी अपने निवास स्थान के निकट ही भवन का निर्माण कराना चाहते हैं। उन्हें चाहिए कि ज़मीन हर प्रकार से ठीक हो, भले ही उनके निवास स्थान से दूरी पर ही क्यों ना हो। नंबर चार, जोनल इंचार्ज अपने क्षेत्र का पूरा जायजा लें और जहाँ सबसे अधिक ज़रूरत है वहाँ ज़मीन खरीदने की सिफारिश की जाए। भूमि खरीदने में देरी का कारण यह भी है कि देश भर के लिए सोचना होता है और साधन सीमित होते हैं। नंबर पाँच, गाँव में भी सत्संग भवन बनाए जाएँ। जहाँ ज़मीन ली जाए वहाँ शीघ्र भवन बनाने का प्रयास हो। भवन निर्माण की योजना बनाते समय डिस्पेंसरी, लाइब्रेरी तथा प्रकाशन के सेल काउंटर के लिए यथासंभव स्थान निश्चित किया जाए। भवनों का बाहरी डिजाइन और रंग एक जैसा हो। मिशन का झंडा भी सभी भवनों पर फहराया जाए। नंबर छः, ग्रामीण इलाकों में भवनों के लिए ज़मीन खरीदने की बजाय ग्राम सभा से ज़मीन लेने का प्रयास किया जाए। जहाँ भी भवन के लिए प्लाट हैं वहाँ केंद्र की पूर्व अनुमति से बाउंड्री वाल बनाने का प्रयास किया जाए, जिससे सत्संग कार्यक्रम आरंभ हो सके। नंबर सात, भवन के लिए जो भी भूमि खरीदी जाए उसके लिए एक सीमा निर्धारित होनी चाहिए और खरीदते समय संगत की वर्तमान संख्या को ध्यान में रखने के अलावा आने वाले पाँच दस वर्षों की वृद्धि को भी ध्यान में रखा जाए। नंबर आठ, भवन निर्माण में मनमर्जी नहीं बल्कि केंद्र से जो नक्शा पास हो उसी के अनुरूप निर्माण कार्य होना चाहिए। बगैर नक्शे के कई बार निर्माण हो जाता है जिससे व्यवस्था भंग हो जाती है। नंबर नौ, भवनों की देखभाल की ओर भी ध्यान देना है। जो स्थानीय महापुरुष भवन में रहते हैं उनका कर्तव्य है कि जिस भाग का वे खुद इस्तेमाल कर रहे हैं उसे साफ सुथरा रखें। सत्संग हाल की पवित्रता का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। सफाई कार्य में सेवादल की सेवाएँ ली जाएँ तथा सप्ताह में एक दिन पूरे भवन की सफाई की जानी चाहिए। नंबर दस, सत्संग के अतिरिक्त भवन में किसी ऐसी रस्म के लिए इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए जो मिशन के अनुसार ना हो। यह ध्यान रखें कि भवन शब्द से पहले सत्संग शब्द आता है। भवन उन शादी कार्यक्रमों के लिए दिए जा सकते हैं जो मर्यादा के अनुकूल हों। उपयुक्त के अनुसार सत्संग भवन में निरंकारी विवाहों को करने की अनुमति है, परंतु किसी भी हालत में वहाँ खाने पीने का प्रबंध रखने की अनुमति नहीं दी जाए। इसके लिए पहले ही स्पष्ट कर दिया जाए कि जलपान व खाने पीने का प्रबंध किसी और स्थान पर ही करें।
नंबर ग्यारह, सत्संग भवन धार्मिक और पवित्र स्थान है। इनके प्रति हमारे मनों में श्रद्धा और पवित्रता की भावना सदा होनी चाहिए। सत्संग भवनों की पवित्रता कायम रखी जाए, इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ का वातावरण शांत और पवित्र हो। नंबर बारह, प्रबंधक या सेवा दल के अधिकारी किसी भी समय फ्लीट या जूते पहनकर सत्संग हाल में प्रवेश न करें, चाहे वे उस समय ड्यूटी पर ही क्यों ना हो।
नंबर तेरह।
सत्संग हाल में स्टेज तथा दरियाँ आदि ढंग से लगी रहनी चाहिए। भवन में रहने वाले व्यक्ति का कोई भी निजी सामान या कोई और वस्तु सत्संग हाल में नहीं होनी चाहिए। नंबर चौदह, किसी भी भवन में बिना केंद्र की पूर्ण अनुमति के किसी भी परिवार को नियमित रूप से रहने की आज्ञा नहीं है। जिस परिवार को वहाँ रहना है उसके लिए अनुमति केंद्र द्वारा ही दी जाएगी। इसी तरह यदि किसी कारणवश रहने वाले महापुरुष से भवन खाली कराना हो तो उसकी स्वीकृति भी केंद्र से ही प्राप्त करनी होगी। नंबर पंद्रह, यदि सत्संग का कार्यक्रम भवन से बाहर हो तो प्रमुख की सहमति से दरियाँ, लाउड स्पीकर इत्यादि दिए जा सकते हैं, परंतु उस सामान की संभाल की पूरी ज़िम्मेदारी ले जाने वाले पर होगी। नंबर सोलह, भवन में आने वाले हर व्यक्ति के साथ भले ही वह व्यक्ति निरंकारी हो या नहीं, समान बर्ताव किया जाए, उसकी सेवा व सत्कार उचित ढंग से हो, परंतु इसमें हर प्रकार से सतर्क रहने की भी आवश्यकता है ताकि कोई इसका अनुचित लाभ ना उठा सके। नंबर सत्रह, भवन में रहने वाले महापुरुष मिशन के मौलिक मूल्यों अर्थात प्यार, नम्रता और सत्कार की भावना जैसे गुणों को धारण किए रखें। हर आने वाले का मुस्कुराते चेहरे से स्वागत करें और उन्हें यथासंभव सुविधा प्रदान करें। नंबर अट्ठारह, भवन में ठहरने वाले महापुरुष भले ही वे प्रबंधक या प्रचारक हों, इस बात का खास ध्यान रखें कि भवन में रहने वाले महापुरुषों के आराम में वक्त बेवक्त कोई अड़चन पैदा ना हो। कार्यक्रम इस प्रकार बनाए जाएं कि व्यवस्था के अतिरिक्त देर रात कहीं ना पहुंचा जाए। यदि किसी कारणवश देर हो ही जाती है तो भोजन इत्यादि ग्रहण करके ही भवन में पहुँचें। नंबर उन्नीस, किसी भी भवन में ठहरने के लिए महापुरुष अपने शहर के प्रमुख मुखी से जानकारी का पत्र अवश्य लाएं। जानकारी पत्र पूरी ज़िम्मेदारी से दिया जाए और भवन में रहने के इच्छुक महात्मा को भवन में ठहरने संबंधी नियमों का पूरी तरह पालन करने के लिए समझा दिया जाए। नंबर बीस, अभी तक दिल्ली के सिवाय और किसी भवन में रहने के अतिरिक्त किसी प्रकार के खान पान का प्रबंध नहीं है। यह बात जिसे आप जानकारी पत्र दें उसे अच्छी तरह से समझा दें। नंबर इक्कीस, भवनों में रहने वाले या किसी शहर में प्रमुख के नाम कोई सिफारशी पत्र देते वक्त ध्यान रहे कि मुखी हर तरह के सांसारिक कार्य करने की ज़िम्मेदारी नहीं ले सकता। गुरमत के नाते यथासंभव सहायता अवश्य करनी चाहिए, परंतु इस बारे में विवश बिल्कुल ना किया जाए।
नंबर बाईस, गर्मियों में पहाड़ी इलाकों के भवनों उदाहरणतया मसूरी, शिमला, कुल्लू, मनाली, अल्मोड़ा आदि में ठहरने के लिए स्वीकृति उन पहाड़ी नगरों के प्रमुख से प्राप्त करनी होगी। बिना स्वीकृति के वहाँ ठहरने का प्रबंध संभव नहीं होगा। नंबर तेईस, स्थानीय प्रमुख मुखी की अनुमति से भवन पर सामान्यतया तीन चार दिन तक ठहरा जा सकता है, परंतु यदि किसी ने अधिक समय भवन पर ठहरना है तो उसको केंद्र से अनुमति प्राप्त करनी होगी। नंबर चौबीस, भवनों में चल अचल संपत्ति का एक रजिस्टर बनाया जाए जिसमें भवन की सभी वस्तुओं का विवरण दर्ज हो। जहां स्थानीय प्रमुख मुखी ध्यान दें, वहीं जोनल इंचार्ज भी समय समय पर जांच करें। नंबर पच्चीस, हर भवन में एक रजिस्टर हो जिसमें ठहरने के लिए आने वाले यात्री का नाम, पता, आने एवं जाने की तिथि अथवा आने का कारण आदि नोट किए जाएं और उसके हस्ताक्षर भी लिए जाएं। जिस प्रबंधक ने उक्त पत्र जारी किया है उसका भी उल्लेख होना अनिवार्य है। नंबर छब्बीस, भवनों में किसी प्रकार की कोई नशीली चीज़, मादक वस्तु का इस्तेमाल करने की कतई इजाज़त नहीं है। नंबर सत्ताईस, वैसे तो अब भवनों पर दुकानें बनाने की प्रथा ही समाप्त हो चुकी है, परंतु जहां पर पहले से ही दुकानें किराए पर दी गई हैं वहां किसी मादक वस्तु, शराब आदि की न तो बिक्री होगी न ही उनका सेवन। नंबर अट्ठाईस, हर भवन में एक बोर्ड लगाया जाए जिस पर वहां ठहरने संबंधी सभी नियम लिखे हों। इन नियमों का गंभीरता से पालन किया जाए। नंबर उनतीस, ये भवन महापुरुषों के खून पसीने की कमाई से बने हैं। हमारा कर्तव्य है कि हम महापुरुषों की माया को सोच समझ कर खर्च करें। जिस प्रकार हम घर के खर्चों में किफ़ायत का ध्यान रखते हैं, बिजली, पानी, फ़ोन आदि का सोच विचार कर प्रयोग करते हैं, उसी प्रकार भवनों के खर्चों पर भी ध्यान रखें। नंबर तीस, स्थानीय प्रमुख भवनों के रख रखाव का पूरा ध्यान रखें। यदि मरम्मत आदि की आवश्यकता है तो तत्काल कार्रवाई की जाए। यदि मरम्मत पर होने वाले खर्च दो हज़ार रुपये तक हैं तो प्रमुख स्वयं मरम्मत करवा सकता है। जोनल इंचार्ज को दस हज़ार रुपये तक खर्च की अनुमति देने का अधिकार है। यदि इससे अधिक खर्च की संभावना हो तो शीघ्र ही केंद्र से अनुमति प्राप्त की जाए। नंबर इकतीस, किसी भी जोनल इंचार्ज प्रमुख मुखी को कोई भी संपत्ति, भूमि, भवन आदि खरीदने या बेचने का अधिकार नहीं है। यदि कोई स्थानीय संत या सज्जन दान में भी भूमि आदि देना चाहें तो उसके लिए भी केंद्र की पूर्व स्वीकृति अनिवार्य है। यह भी ध्यान रहे कि कोई भी दान ली हुई जायदाद बिना शर्त ही हो, तभी उसके कागजात स्वीकृति के लिए केंद्र को भेजे जाएं। नंबर बत्तीस, भवन के सत्संग हाल में फोटो लगाने संबंधी दिशा निर्देश पहले ही दे दिए गए हैं, उनका पूर्ण रूप से पालन होना चाहिए और किसी भी हालत में कोई नया पोज नहीं लगाया जाए, वही फोटो लगाए जाएं जो मंडल द्वारा स्वीकृत है। नंबर तैंतीस, कार्यकारिणी को पूरा अधिकार होगा कि वह भवन में रिहाइश की जगह के बारे में निर्णय करें। तत्पश्चात भवन में निवास करने वाले महापुरुषों को एक फार्म भेजा जाएगा।
जिसे वे भरकर केंद्रीय कार्यालय को वापस भेजेंगे। कार्यकारिणी हर प्रकार के परिवर्तन की अधिकारिणी होगी। किसी को भी उस निर्णय के विरुद्ध किसी कानूनी कार्रवाई का अधिकार नहीं होगा। नंबर चौंतीस, किसी भी भवन में सामाजिक सेवाओं की सुविधाएँ जैसे लाइब्रेरी, डिस्पेंसरी, सिलाई कढ़ाई प्रशिक्षण केंद्र इत्यादि ऐसे स्थानों पर ही दी जाएँ जहाँ पर उनकी नितांत आवश्यकता है। इस पुस्तक में भवन निर्माण के बाद आगे लेखा जोखा का विषय है। दास नहीं समझता कि लेखा जोखा का विषय किसी आम सत्संग के महापुरुष के कुछ काम की चीज़ें हैं। ये व्यवस्थापक महात्माओं के लिए ये सारे नियम कायदे बने हैं। फिर भी इसमें एक लाइन जो कोट करके लिखी है लेखा जोखा में कि मंडल के नाम से बिना रसीद के किसी को कोई भी माया लेने का अधिकार नहीं है। और इसके बाद लेख है, वो है प्रबंधकीय ढांचा एवं प्रबंध व्यवस्था। दास ये समझता है कि इस बात को हर एक गुरसिख, हर एक महात्मा को जानना चाहिए कि निरंकारी मिशन कार्य कैसे करता है, इसका विधान क्या है, संविधान क्या है, इसके अधिकारी साहिबान के दायित्व क्या हैं और कैसे ये मिशन इतने विशाल रूप में, इतने सहजता और सुगमता के साथ हर एक कार्य को अंजाम देता है। तो इसलिए दास अभी इस प्रचार एवं प्रबंध व्यवस्था नामक पुस्तक का जो अगला लेख है कि प्रबंधकीय ढांचा एवं प्रबंध व्यवस्था। सतगुरु संत निरंकारी मिशन का सर्वे सर्वा है और मिशन से संबंधित सभी मामलों में सतगुरु का पूर्ण एकाधिकार रहेगा। संत निरंकारी मंडल संत निरंकारी मिशन के प्रचार प्रसार तथा व्यवस्था इत्यादि से संबंधित सभी कार्यों के लिए जिम्मेदार है। यह भी सतगुरु के आशय व निर्देशानुसार कार्य करेगा। प्रबंध व्यवस्था की सुचारुता के लिए निम्न प्रबंधकीय ढांचा होगा। जनरल बॉडी नंबर एक, जनरल बॉडी में सभी प्रचारक, मुखी, प्रमुख, जोनल इंचार्ज, कार्यकारी समिति व कार्यकारिणी समिति के सदस्य, केंद्रीय सेवा दल के अधिकारी, क्षेत्रीय संचालक तथा सदगुरु द्वारा नामजद मिशन के सदस्य सम्मिलित होंगे। नंबर दो, संत निरंकारी मंडल के सभी कार्यकलापों की समीक्षा करने के लिए तथा किसी आवश्यक विषय पर विचार करने के लिए इसकी बैठक एक वर्ष में एक बार अवश्य होगी। नंबर तीन, यह कार्यकारी समिति के सदस्यों को चुनेगी। कार्यकारी समिति, वर्किंग कमेटी। नंबर एक, इसमें इक्यावन या अधिक सदस्य होंगे जिनका चुनाव जनरल बॉडी द्वारा किया जाएगा। नंबर दो, कार्यकारी समिति नीति निर्धारण और योजना बनाने के कार्य करेगी। मंडल के उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए यह नीति और कार्यक्रम तय करेगी। यह मंडल का बजट पास करेगी और समय समय पर मंडल के कार्यों की समीक्षा भी करेगी। नंबर तीन, इनका कार्यकाल तीन वर्ष होगा।
कार्यकारिणी समिति, एग्जीक्यूटिव कमेटी। नंबर एक, मंडल की एक कार्यकारिणी समिति होगी। इसमें ग्यारह या अधिक सदस्य होंगे, जिन्हें सतगुरु कार्यकारी समिति के सदस्यों में से नामजद करेंगे। नंबर दो, कार्यकारी समिति द्वारा निर्धारित किए गए कार्यक्रमों और नीतियों के कार्यान्वयन की ज़िम्मेदारी कार्यकारिणी समिति पर होगी। नंबर तीन, कार्यकारिणी समिति ऐसी समितियों का गठन कर सकती है जिन्हें वह मंडल के कार्यों को दक्षता पूर्वक संपन्न करने में उचित मानती हो। वह इनके लिए नियम विधि भी बना सकती है। नंबर चार, इनका कार्यकाल तीन वर्ष होगा। जोनल इंचार्ज का सतगुरु की अनुमति से संत निरंकारी मंडल की कार्यकारिणी समिति एग्जीक्यूटिव कमेटी जोनल इंचार्ज मनोनीत करेगी। खा, जोनल इंचार्ज का कार्यकाल तीन वर्ष होगा। गा, जोनल इंचार्ज का क्षेत्रीय स्तर पर एक कार्यालय होगा। वह केंद्र की पूर्व अनुमति से कार्यालय में काम करने के लिए सेवादार को नियुक्त कर सकता है। घा, जोनल इंचार्ज केंद्र तथा ब्रांच के प्रमुख मुखी एवं प्रचारकों के मध्य तालमेल बनाए रखने का कार्य करेगा। इसके मुख्य रूप से निम्नलिखित कार्य होंगे। नंबर एक, प्रमुखों, मुखियों, प्रचारकों की वर्ष में कम से कम एक बार सभा बुलाना, साथ ही प्रचार कार्य एवं अन्य गतिविधियों की समीक्षा करना। नंबर दो, अपने क्षेत्र में प्रचार और जनसंपर्क कायम रखना, विशेषतया समागमों के समय तथा सदगुरु बाबा जी की कल्याण यात्रा के समय। नंबर तीन, महापुरुषों के परस्पर मतभेदों को निष्पक्ष भाव से गुरमत के अनुसार सुलझाने का प्रयास करना। यदि किसी प्रकार समस्या का हल न हो तो अपने सचिव, मेंबर इंचार्ज, ब्रांच प्रशासन से संपर्क करके तुरंत समस्या का समाधान करवाना। नंबर चार, अपने क्षेत्र के दक्ष व मेधावी संतों की ऐसी सूची तैयार करना जिन्हें मिशन की गतिविधियों का दायित्व सौंपा जा सके। उन महापुरुषों की एक अलग सूची बनाई जाए जो प्रचार, प्रशासन, कार्यालय, भवन निर्माण, लेखा जोखा, प्रकाशन, जनसंपर्क, शिक्षा व समाज कल्याण तथा अन्य तकनीकी कौशल में दक्षता रखते हों। आवश्यकता पड़ने पर उनकी सेवाओं का लाभ जहां और जब आवश्यक हो प्राप्त किया जा सके। इस सूची की एक प्रति केंद्र के संबंधित विभाग को भेजी जाए। नंबर पाँच, जोनल इंचार्जों को अधिकार है कि वे स्थानीय आवश्यकता अनुसार दरियाँ, तिरपाल, ढोलक, हारमोनियम, लाउडस्पीकर और अन्य आवश्यक सत्संग सामग्री को खरीदने की स्वीकृति प्रदान कर सकें। किंतु जोनल इंचार्ज एक बार में अधिकतम दस हजार रुपये की स्वीकृति ही प्रदान कर सकता है। इससे अधिक राशि के मामलों को मंडल के केंद्रीय मुख्यालय की स्वीकृति के लिए भेजा जाए। जोनल इंचार्ज को भवन की देखरेख अथवा मरम्मत के लिए दस हजार रुपये तक खर्च की अनुमति देने का अधिकार है। यदि इससे अधिक खर्च की संभावना हो तो केंद्र से अनुमति प्राप्त की जाए। नंबर छः, याद रहे कि जोनल इंचार्जों को जो दस हजार रुपये भवन की मरम्मत आदि के लिए स्वीकृति दी गई है, उसको बहुत विचार विमर्श तथा निरीक्षण के बाद अनुमति दें और यदि उसी वर्ष में दूसरी बार कोई ब्रांच ऐसी स्वीकृति मांगे तो उस संदर्भ में केंद्र से परामर्श करना आवश्यक है। नंबर सात, जोनल इंचार्ज इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जो भी निर्णय केंद्र के विभागों द्वारा ब्रांचों को भेजे जाते हैं, उन पर पूरा अमल हो। नंबर आठ, जोनल इंचार्ज अपने निरीक्षण व निर्देशन संबंधी सभी दायित्वों की पूर्ति मिशन की परंपरा के अनुसार प्रेम, मानवता और सत्कार के आधार पर करेगा। उससे यह भी अपेक्षा की जाती है कि अपने जोन की शाखाओं के दैनिक कार्यक्रमों में वह अनावश्यक हस्तक्षेप नहीं करेगा। नंबर नौ, जोनल इंचार्ज को प्रमुख, मुखी या सेवा दल अधिकारी नियुक्त करने या बदलने का अधिकार नहीं है। वह इस विषय में अपनी सिफारिशें मुख्यालय को अवश्य भेज सकता है। नंबर दस, अंतर्राज्यीय जोनों के इंचार्जों की मीटिंग कभी कभी हुआ करेगी, जिसका गठन केंद्र द्वारा किया जाएगा। नंबर ग्यारह, जोनल इंचार्ज को स्थानीय विद्वान संतों के सहयोग से विद्यालयों व कॉलेजों में ऐसे सेमिनार आयोजित करने चाहिए, जिनके द्वारा समस्त शिक्षित वर्ग भी मिशन के सिद्धांतों से परिचित हो सके। नंबर बारह, जो महापुरुष किसी कारण संगत से दूर हो गए हैं, उन्हें मिशन की मुख्य धारा में लाने का प्रयास करना। इसके अतिरिक्त संत निरंकारी मंडल के विधान के अनुसार मिशन के हित के अन्य सभी कार्यों को पूर्ण करने का दायित्व जोनल इंचार्ज का होगा। स्पष्ट है कि वह एक ओर केंद्र का प्रतिनिधि है तो दूसरी ओर अपने क्षेत्र के मुखी प्रमुखों के प्रति भी उसके अनेक दायित्व हैं। अस्तु, जोनल इंचार्ज को बड़े सतर्क व सावधान होकर अपनी जिम्मेदारियों को निभाना है। जोनल इंचार्ज की जरा सी असावधानी भी अपने क्षेत्र की प्रबंध व्यवस्था को डगमगा सकती है। प्रमुख नंबर एक, सतगुरु की अनुमति से संत निरंकारी मंडल की कार्यकारिणी समिति प्रमुख को मनोनीत करेगी।
नंबर दो, प्रमुख का कार्यकाल तीन वर्ष होगा। नंबर तीन, प्रमुख आमतौर से जिला स्तर या तहसील स्तर पर होगा। वह उस क्षेत्र की अन्य ब्रांचों के मुखियों एवं प्रचारकों के मध्य तालमेल बनाए रखने का कार्य करेगा। नंबर चार, प्रमुख जोनल इंचार्ज तथा मुखी प्रचारक के बीच एक कड़ी का काम करेगा। जो कार्य उसके अधिकार क्षेत्र में नहीं आते, उनके लिए वह जोनल इंचार्ज का सहयोग तथा दिशा निर्देश प्राप्त करेगा। नंबर पाँच, प्रमुख अपनी ब्रांच को छोड़कर किसी अन्य ब्रांच के रोज़मर्रा के कार्यों में दखल नहीं देगा, वे कार्य वहाँ का मुखी ही निभाएगा। नंबर छः, चूँकि जिला या तहसील स्तर पर जिसको प्रमुख नियुक्त किया जाता है, वह स्वाभाविकतः अपनी ब्रांच का मुखी भी होता है, इसलिए मुखी के कार्यों का जो निम्नलिखित विवरण दिया गया है, वह प्रमुख पर भी लागू होते हैं। मुखी का सतगुरु की अनुमति से संत निरंकारी मंडल की कार्यकारिणी समिति मुखी को मनोनीत करेगी। खा मुखी का कार्यकाल तीन वर्ष का होगा। मुखी के मुख्य रूप से निम्नलिखित कार्य होंगे। नंबर एक, ब्रांच के सभी महापुरुषों के नाम व पते की एक सूची तैयार करना तथा प्रचारकों के कार्यक्रम की सूचना उन तक पहुंचाने की व्यवस्था करना। नंबर दो, प्राप्त सूचनाओं के अनुसार उचित स्थान पर सत्संग कार्यक्रम रखने की व्यवस्था करना तथा जोनल इंचार्ज के निर्देशानुसार प्रबंध प्रचार कार्य स्थानीय स्तर पर चलाना। नंबर तीन, जोन या केंद्र से प्राप्त होने वाले सभी आदेशों व निर्देशों की पूरी जानकारी संगतों को देना। नंबर चार, बाहर से आए महापुरुषों के ठहरने, भोजन, सत्कार तथा लाने व भेजने की पूरी व्यवस्था करना। नंबर पाँच, स्टेज पर विचार के लिए बदल बदल कर महापुरुषों को अवसर प्रदान करना। नंबर छः, यूनिट स्तर पर सेवादल के अधिकारियों की नियुक्ति के लिए योग्य महापुरुषों के नाम का सुझाव देना। नंबर सात, महापुरुषों में परस्पर मतभेद को गुरमत अनुसार सुलझाने का प्रयास करना। यदि आवश्यकता अनुभव करें तो जोनल इंचार्ज का सहयोग प्राप्त किया जा सकता है। नंबर आठ, जहाँ जहाँ भवन है, संबंधित मुखी भवन के रख रखाव तथा सफ़ाई आदि का पूरा ध्यान रखेगा। नंबर नौ, यह सुनिश्चित करना कि भवन की पावनता एवं पवित्रता का पूरी तरह पालन हो रहा है। नंबर दस, जिस स्थान पर गाड़ी या फ़ोन है, वहाँ लाग बुक अवश्य भरी जाए। नंबर ग्यारह, स्थानीय स्तर पर सत्संग भवन तथा अन्य सभी वस्तुओं की सुरक्षा तथा रख रखाव का ध्यान रखना।
नंबर बारह, संगत के समस्त सामान को स्टॉक रजिस्टर में दर्ज करना। नंबर तेरह, जब कभी सदगुरु बाबा जी का आगमन हो तो किसी महात्मा के घर, दुकान आदि में जाने के लिए सदगुरु की पूर्व अनुमति के बिना कोई निश्चित कार्यक्रम न बनाएँ। नंबर चौदह, बच्चों एवं नवयुवकों को मिशन की गतिविधियों में रुचि लेने के लिए प्रेरित करना। नौजवानों को भी उत्तरदायित्व के कार्य सौंपे जाएँ। नंबर पंद्रह, स्थानीय संतों के हर दुख सुख में पारिवारिक संबंधों की भांति शामिल होना तथा यथासंभव काम आना। नंबर सोलह, अन्य सामाजिक संस्थाओं के कार्यों में यथासंभव भाग लेकर मंडल का प्रतिनिधित्व करना और अपने सत्संग में यथासंभव उनको आमंत्रित करना। नंबर सत्रह, सेवा दल का गठन करना और संगत की गिनती के अनुसार दस प्रतिशत संख्या सेवा दल सदस्यों की सुनिश्चित करना। नंबर अट्ठारह, प्राकृतिक आपदा के समय संगतों तथा शहरवासियों के लिए सेवा दल एवं संगत को सहयोग देना तथा हर संभव सहायता कार्य करना। यदि अधिक खर्च की संभावना हो तो केंद्र से शीघ्र संपर्क स्थापित करना और उचित व्यवस्था करना। नंबर उन्नीस, प्रचार प्रगति के लिए केंद्र तथा जोनल इंचार्ज के समय समय पर प्राप्त हुए दिशा निर्देश को स्थानीय सक्रिय कार्यकर्ताओं तथा अन्य महापुरुषों के सहयोग से कार्य रूप देने का यत्न करना। प्रबंध व्यवस्था। नंबर एक, यह मिशन रूहानी मिशन है। प्रारंभ में व्यवस्था संबंधी ढांचे की जरूरत नहीं समझी गई, लेकिन ज्यों-ज्यों यह परिवार बढ़ता गया व्यवस्था की जरूरत भी पड़ी। यह ध्यान रखा जाना चाहिए कि सबसे पहले हम गुरसिख हैं। हमारी भक्ति भावना अथवा आध्यात्मिकता प्रबल है, महत्वपूर्ण है। निश्चित तौर पर इतना विशाल रूप होने के कारण प्रबंध व्यवस्था का सक्षम होना भी आवश्यक है, किंतु मुख्यतया आध्यात्मिकता को ही प्राथमिकता देनी है। आध्यात्मिक पहलू मजबूत होगा तो प्रबंधकीय कार्य भी अच्छी तरह से हो सकेंगे। नंबर दो, प्रबंधकों को यह ध्यान रखना चाहिए कि वे भी पहले गुरसिख ही हैं, इसीलिए प्रबंध करते समय भक्ति भावना झलकनी चाहिए। विनम्र भाव, अकर्ता भाव के तहत हर कार्य करें। सेवा का अवसर मिला है तो इसे कृपा ही माने, क्योंकि यह खुशकिस्मती की बात है। नंबर तीन, प्रबंधकों का यह दायित्व है कि व्यवस्था ठीक रहे, जिसे जो जिम्मेदारी दी गई है वह उसके अंतर्गत ही कार्य करे। सत्संग का वातावरण गुरुमुखों वाला, भक्तों वाला हो, जिसमें खूबसूरती ही नजर आए। इसके विपरीत हालात कभी भी ना उत्पन्न हो।
इसकी ओर ध्यान देना है। नंबर चार, चूँकि केंद्र से सभी ब्रांचों पर निगरानी रखना असंभव है, इसीलिए जोनल इंचार्ज बनाए गए हैं, जिससे जो फैसले लिए जाते हैं उनको लागू किया जा सके। ऐसा विचार किया गया है कि जोनल इंचार्ज के साथ एक ऐसी टीम कमेटी भी बनाई जाए जो उन्हें सहयोग करे। याद रहे कि इस टीम में केवल प्रमुख मुखी महापुरुषों को ही नहीं, बल्कि ऐसे योग्य महापुरुषों का चयन किए जाने की योजना है जो विशेषतया अकाउंट, भवन निर्माण, सरकारी संपर्क आदि के कार्य में निपुण हों। यह कमेटी भी केंद्र द्वारा बनाई जाएगी। नंबर पाँच, यह बात किसी के भी दिमाग में नहीं होनी चाहिए कि अमुक व्यक्ति को खुश कर देंगे तो यह कार्य हो जाएगा। सभी को चेतन और सचेत होकर कार्य करना होगा। नंबर छः, जहाँ तक भेंट आदि का सवाल है, बाहर से आने वाले प्रचारकों को किसी वस्तु या सेवा की लालसा नहीं होनी चाहिए। यदि कोई महापुरुष किसी महात्मा को श्रद्धावश कोई वस्तु भेंट करता है या माया के रूप में सेवा करता है तो यह आपत्तिजनक बात नहीं, परंतु सामूहिक रूप से माया इकट्ठी करके किसी भी संत विशेष को किसी वस्तु के रूप में अथवा नकदी माया देना वर्जित है। नंबर सात, कार्यकारिणी समिति के सदस्य, जोनल इंचार्ज, प्रमुख, मुखी सभी ने अपने अपने कार्य क्षेत्र के अंतर्गत ही रहना है, अपने दायरे में ही रहना है, गुरमत की मर्यादा में रहना है। नंबर आठ, प्रबंध के लिहाज से सकारात्मक सोच के आधार पर मार्गदर्शन अवश्य देना है, किंतु कभी सख्त शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना है। यदि प्रबंध के नाते किसी को कुछ कहना है तो उसे अलग से समझा सकते हैं। किसी के दिल को ठेस न पहुँचे और वह मायूस न हो, यह विशेष ध्यान रखना है कि मधुर संबंध बने रहें और वातावरण सुंदर बना रहे। नंबर नौ, सेवा दल के अधिकारियों एवं सदस्यों को जहां पूर्ण अनुशासन एवं मर्यादा का पालन करना है, वहां मुखी, प्रमुख एवं जोनल अधिकारियों का भी यह फर्ज बनता है कि उन्हें पूरा आदर सम्मान दें। हमें याद रखना चाहिए कि सेवा दल के यह जवान हमारे नौकर चाकर नहीं हैं, बल्कि सदगुरु के अनन्य भक्त भी हैं। नंबर दस, जहां जोनल इंचार्ज, प्रमुख व मुखी के बीच परस्पर तालमेल की जरूरत है, वहीं प्रमुख, मुखी और सेवा दल के अधिकारियों के बीच भी परस्पर बेहतर सामंजस्य होना चाहिए। प्रमुख मुखी बनने से नहीं, बल्कि ज्ञान के कारण ही गुरसिख की महत्ता है। जो भी जिम्मेदारी दी गई है वह गुरसिख होने के कारण ही दी गई है। नंबर ग्यारह, सबसे पहले हम भक्त हैं, इसे ही अहमियत देनी है। जब भक्ति को विशेषता देंगे तो फिर किसी को कोई भी जिम्मेदारी मिली हो वह अपने आप को विशेष नहीं मानेगा। पदवियाँ महत्वपूर्ण नहीं, बल्कि आचरण ही महत्वपूर्ण है। कुछ लोग यह सोचते हैं कि यदि हम प्रबंधक नहीं होंगे तो कुछ भी नहीं रहेंगे। यह सोचना उचित नहीं है। अपना नाम स्थापित करना है तो दिलों में स्थान बनाएं।
Better to engrave names on the hearts than on marble stone. Number बारह, यह सेवा और समर्पण का मिशन है। हमने इसी भाव से अपनी जिम्मेदारियों को निभाना है। यदि कोई ज़िम्मेदारी हमसे वापस ले ली जाती है अथवा कोई तब्दीली आ जाती है तो उसे सहर्ष स्वीकार कर लेना चाहिए, जबकि सदगुरु के प्रति आस्था और श्रद्धा में कोई कमी ना आने पाए। संसार में भी किसी पद से हटाए जाने पर कोई व्यक्ति अपनी संस्था के प्रति आस्था नहीं छोड़ देता है। नंबर तेरह, यह स्पष्ट नीति है कि किसी को कोई ज़िम्मेदारी दी जाती है तो इसमें जाति पाति नहीं देखी जाती, बल्कि यह देखा जाता है कि अमुक व्यक्ति कार्य कुशलता के साथ कर सकता है या नहीं। नंबर चौदह, चूँकि जोनल इंचार्जों पर अनेक जिम्मेदारियाँ होती हैं, जिसके कारण वे अपने जोन से ज़्यादा समय बाहर नहीं रह सकते, किंतु उन्हें केंद्र द्वारा वर्ष में एक दो बार अवश्य ही अपने जोन से बाहर भेजा जाए। इस तरह प्रचार प्रसार भी होगा और एक दूसरे का अनुभव भी प्राप्त कर सकेंगे। नंबर पंद्रह, प्रचारकों व प्रबंधकों को नशीले पदार्थों का सेवन करना पूर्णतया वर्जित है, किंतु यदि अब कोई ऐसा मामला सामने आएगा तो संबंधित व्यक्ति के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने से गुरेज नहीं किया जाएगा, बल्कि उचित तो यह होगा कि वह व्यक्ति स्वेच्छा से ही अपनी ज़िम्मेदारी से अलग हो जाए। नंबर सोलह, वैसे तो खान पान के कारण किसी से नफरत नहीं करनी, लेकिन यह ध्यान रखना है कि संतों के प्रीति भोज में तथा किसी के घर चरण डालते समय इत्यादि अवसरों पर भोजन शाकाहारी ही होना चाहिए। अर्थात यदि खान पान के कारण प्रचार में बाधा पड़ रही है तो हमें उसका त्याग कर देना चाहिए। नंबर सत्रह, साध संगत के सदस्यों के साथ माया के लेन देन में भी हमें पूरी सजगता के साथ कार्य करना होगा। मिशन अथवा गुरु घर का नाम लेकर तो माया का कोई भी लेन देन होना ही नहीं चाहिए। हमारी नीयत साफ बनी रहे और हम महापुरुषों के साथ मिलवर्तन बनाए रखें। तथापि यदि कोई परेशानी होती है तो उसे सुलझाने की ज़िम्मेदारी हम स्वयं ही लें, मिशन या मंडल पर न डालें। नंबर अट्ठारह, समागम हो या आम सत्संग, पूर्ण अनुशासन और मर्यादा का पालन होना चाहिए। स्थानीय प्रमुख और सेवा दल के नौजवानों में परस्पर तालमेल होना चाहिए। नंबर उन्नीस, जिन प्रमुख महापुरुषों के पास मिशन की गाड़ियाँ हैं, वे गाड़ी को इस तरह से प्रयोग में लाएँ कि कोई उन पर गाड़ी को निजी प्रयोग में लाने का दोष ना लगा पाए। कभी कभार यदि ऐसा मौका आ भी जाता है तो किसी को भी इसे चर्चा का विषय नहीं बनाना चाहिए। नंबर बीस, स्थानीय प्रचारकों एवं प्रमुख महापुरुषों को अपने क्षेत्र की संगत से निरंतर संबंध बनाए रखना चाहिए। यदि कोई महापुरुष कुछ दिन सत्संग में नजर न आए तो उसका पता लगाना चाहिए कि वह किस कारण सत्संग में हिस्सा नहीं ले सका। ऐसा करने से हमारे आपसी संबंध मजबूत होंगे। नंबर इक्कीस, जो प्रचारक या प्रबंधक शारीरिक अवस्था या अधिक उम्र होने के कारण प्रचार प्रसार में पूरा योगदान नहीं दे सकते, उन्हें चाहिए कि वह अपने पद से स्वेच्छा से ही अलग हो जाएं। इसे ना ही गुरु की अवज्ञा समझा जाएगा और ना ही उनके आदर सम्मान में कमी आएगी,
बल्कि दूसरों को भी सेवा का अवसर मिलेगा। दास इस वीडियो को यहीं पे विराम देगा और इसके बाद इस प्रचार एवं प्रबंध व्यवस्था 2002 की पुस्तक में जितने भी लेख, जो भी दिशा निर्देश लिखे गए हैं, उसे दास लेकर के अगली वीडियो में आपके चरणों में समर्पित होगा। इसी याचना कामना प्रार्थना के साथ कि हे दीनदयाल सच्चे पातशाह सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज, दया करो, कृपा करो कि आपके बताए हुए एक एक आदेश और उपदेश पर हम सभी मन कर्म वचन से चल पाएँ और ये आपके जहाँ आशीर्वाद के पात्र बने वहीं अपना लोक सुखी और परलोक भी सुहेला कर पाएँ। सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। महापुरुषों प्यार से कहिए धन निरंकार जी।